Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको डी फार्म सेकेंड ईयर का सब्जेक्ट Pharmacology, जिसका चैप्टर नंबर सेकेंड का सेवेंथ पार्ट पढ़ाएंगे। इस पार्ट में हम आपको लोकल एनेस्थेटिक के बारे में बताएंगे और प्रीवियस वाले पार्ट में हमने drug used in myasthenia gravis की बात की थी। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से उस वीडियो को पढ़ लीजिए। दोस्तों अगर आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ से आप ऐड हो सकते हैं। ऐड होने के लिए आपको वन नाइन्टी नाइन रुपये का पे करना होगा, उसके बाद आपको सभी नोट्स मिल जाएंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दिया करो और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करो और अपने कॉलेज ग्रुप में भी वीडियो को शेयर कर देना। तो पीछे स्क्रीन लगी हुई है, हम इस लेक्चर में बात करेंगे लोकल एनेस्थेटिक क्या होते हैं। तो दोस्तों इसकी डेफिनेशन क्या है, वह ड्रग जो किसी लिमिटेड एरिया में सेंसेशन को ब्लॉक कर देती हैं, यानी लिमिटेड एरिया का मीन्स यानी आपके फिंगर में अगर कोई चोट लग गई है तो उसके बाद उसको शून्य करने के लिए यानी सेंसेशन को लॉस करने के लिए जिन ड्रग का यूज़ किया जाता है वह आपकी लोकल एनेस्थेटिक होती हैं। जो लोकल एनेस्थेटिक होती हैं वह लोकल एरिया में ही अपना एक्शन शो करती हैं, यानी किसी बॉडी पार्ट को शून्य करने के लिए। इसमें पूरा बॉडी शून्य नहीं होता है, यानी जो आपका लिमिटेड एरिया होता है बॉडी का वह आपका शून्य हो जाता है और उसके बाद दोस्तों ये अपना इफेक्ट शो करते हैं। तो इसमें एक बार फिर से आप देख लीजिए डेफिनेशन क्या है, वह ड्रग जो किसी लिमिटेड एरिया में सेंसेशन को ब्लॉक कर देती हैं, यानी वहाँ पर कोई सेंसेशन नहीं रह जाएगा, वहाँ की जो नर्व्स होंगी वह जो है आपकी ब्लॉक हो जाती हैं। और उसके बाद इसका क्लासिफिकेशन क्या है, classification of local anaesthetic. Exam purpose से आपका ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है। दोस्तों हमने इसमें कुछ ड्रग्स को लिखा है, कौन-कौन सी ड्रग है। पहला आपका क्लास लिखा है हमने इंजेक्टेबल एनेस्थेटिक्स। इंजेक्टेबल एनेस्थेटिक कौन से होते हैं, जिसमें पार्ट ए है आपका शॉर्ट ड्यूरेशन, जिनका ड्यूरेशन शॉर्ट होता है उसमें ड्रग आती है प्रोकेन। और इंटरमीडिएट ड्यूरेशन में आपकी लिडोकेन आती है ड्रग, और जो लॉन्ग ड्यूरेशन होता है इसमें आपकी ड्रग आती है टेट्राकेन। फिर सेकंड इसकी क्लास है सरफेस एनेस्थेटिक, यानी जिनका यूज़ सरफेस किया जाता है, यानी बॉडी पर किया जाता है, टॉपिकल रूप से किया जाता है, तो वह आपकी होती है कोकेन और लिग्नोकेन जो ड्रग होती है वह आपकी सरफेस एनेस्थेटिक के रूप में यूज़ की जाती है।
फिर बात करते हैं इसके फार्माकोलॉजिकल एक्शन की, और इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन क्या है। देखिए, जो लोकल एनेस्थेटिक होती हैं उनके एक्शन जो होते हैं वह टू टाइप से होते हैं। पहला टाइप है लोकल एक्शन और दूसरा टाइप है सिस्टेमिक एक्शन। तो लोकल एक्शन क्या होता है और सिस्टेमिक एक्शन क्या होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो लोकल एक्शन होता है, इसमें जो नर्व्स होती हैं वह ब्लॉक हो जाती हैं और ये न्यूरोमस्कुलर जो जंक्शन को ब्लॉक कर देती हैं। हमने आपको बताया था न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्या होता है, आप प्रीवियस वाली जो वीडियो उसमें आप अच्छे से पढ़ लेंगे। जो हमने माइस्थेनिया ग्रेविस पढ़ाया था उसमें हमने अच्छे से समझाया था। तो लोकल एक्शन इनका क्या होता है, नर्व्स को ब्लॉक कर देती हैं और उसके बाद न्यूरोमस्कुलर जो जंक्शन होते हैं वहाँ पर उनको ब्लॉक कर देती हैं, जिस कारण जो सेंसेशन होता है वह ब्लॉक हो जाता है और जो आपका बॉडी पार्ट है वह शून्य हो जाता है। और सेकंड आपका एक्शन आता है सिस्टेमिक एक्शन। सिस्टेमिक एक्शन कहाँ कहाँ पर होता है? सबसे पहला पार्ट है सीएनएस पर, central nervous system पर। स्टार्टिंग में सीएनएस को स्टिमुलेट करती हैं। ये जो आपकी लोकल एनेस्थेटिक होती हैं स्टार्टिंग में तो सीएनएस को स्टिमुलेट करती हैं, बाद में सीएनएस को डिप्रेस कर देती हैं। और उसके बाद इसमें मेंटल कन्फ्यूज़न भी होता है। और इनका सीवीएस पर क्या एक्शन होता है, इसमें CVS means cardiovascular system. Cardiovascular system में आपका जो हार्ट होता है यानी कार्डियक डिप्रेशन हो जाता है और उसके बाद ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, क्योंकि जब लोकल एनेस्थेटिक का यूज़ किया जाएगा तो आपका जो बॉडी का ब्लड प्रेशर होगा वह लो हो जाएगा। और इन ड्रग के इंडिकेशन क्या है, किसी लोकल एरिया को शून्य करने के लिए, कोई भी आपका बॉडी पार्ट हो गया उसको शून्य करने के लिए, आपकी जो माइनर सर्जरी होती है वो करने के लिए आपका लोकल एनेस्थेटिक का यूज़ किया जाता है। और सेकंड पॉइंट इसमें लिखा हुआ है, these are used as anti arrhythmic agent. आप नेक्स्ट वाले पार्ट्स में पढ़ेंगे, यानी जो आपका चैप्टर नंबर फाइव है जिसमें drug acting on the cardiovascular system, जिसको हम आपको एंटी एरिथमिक ड्रग के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों जो लोकल एनेस्थेटिक ड्रग होती हैं इनका यूज़ एंटी एरिथमिक एजेंट के रूप में भी किया जाता है। एपिलेप्सी को ट्रीट करने के लिए इन ड्रग का यूज़ किया जाता है। और इन ड्रग के कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, कोरोनरी जो डिसीज़ होती है उसमें इन ड्रग का यूज़ नहीं किया जाता है। जो भी आपके हार्ट से रिलेटेड डिसीज़ होती हैं उसमें इनका यूज़ नहीं किया जाता है। और हार्ट फेल्यूर में भी इसका यूज़ नहीं किया जाता है। लीवर डिसीज़ में भी इसका यूज़ नहीं किया जाता है।
और इनके डोज के बारे में बात करते हैं। लिग्नोकेन का डोज है यानी फोर एम जी पर के जी, यानी आपको के जी मीन्स होता है वजन के हिसाब से आपको ड्रग देना है। और उसके बाद प्रोकेन यानी ट्वेल्व एम जी पर के जी। तो दोस्तों जो आपका जो आपका लोकल एनास्थेटिक वाला टॉपिक था, बहुत ही छोटा टॉपिक है, इसको हमने अच्छे से समझाया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अब आपका जो चैप्टर नंबर सेकेंड है, इसमें नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लामेटरी जो एजेंट्स होते हैं वह वाला टॉपिक आपका बचा हुआ है। फिर उसके बाद हम आपका थर्ड चैप्टर बहुत जल्द पढ़ा देंगे और उसके बाद मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन को भी हम कंप्लीट करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगती हो तो कॉलेज ग्रुप में शेयर कर दिया करो। धन्यवाद दोस्तों।